नमस्कार स्वागत है आप सभी का Incredible GK Glasses पर आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं महत्मा गांदी के महान विचारों कе बारे में जीवन को नई उजाओ और प्रेना देने वाले बापु के महान विचारों को इस वीडियो के माधियम से हम जानने वाले हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं महात्मा गांधी का जन्म गुजरात के तटिये इलागे पोर बंदर में 2 अक्टुमबर 1879 को हुआ था अपने प्रारंबिक जीवन काल में सेही बापु ने वक्यालात की पढ़ाई किया और लंदन में वक्यालात की इसके बाद 1893 में वहां तक्षिन अफ्रीका गए और वहां से 1915 में वापसी के बाद उन्होंने भारत में अंदुलन किये अपने सिधान्त सत्य और अहिंसा के साथ उन्होंने कभी समझोता नहीं किया जीवन परियंत तक अबहा भारत की आजादी और भारत की स्वतंतरता के लिए लड़ते रहे और भारत को स्वतंतर बनाने में महत्वपून भूबी का निभाए आज उन्ही के विचारों को इस वीडियो के माध्यम से हम जानने वाले है अहिंसा के विशे में बापू का विचार अहिंसा मानवता के लिए सबसे बड़ी ताकत है या आदमी के द्वरा तैयार विनास के ताकतवर हतियारों से अधिक शक्तिशाली है इसमें बापू ने अहिंसा को ही सरोपरी माना है आत्म ग्यान पर बापू का विचार अपने ग्यान पर जरुष से ज़्यादा यकीन करना मुर्खता है या याद दिलाना ठीक होगा कि सबसे मजबूत कमजोर हो सकता है और सबसे बुद्धिमान गल्ती कर सकता है महात्मा गांधी के महान विचारों में खुद को खोजने का सबसे अच्छा और सबसे अनुपम तरीका है खुद को दूसरों की सेवा में खोदो अपने आपको दूसरों की सेवा में समर्पित कर दो और जीवन में असीन सांती और सुक का अनुबह करो यहां महत्मा गांधी का मानना था महत्मा गांधी के विचारों से जुड़े हुए महान विचार आप मुझे जंजीरों में जकर सकते हैं यातना दे सकते हैं यहां तक की शरीर भी नश्क कर सकते हैं लेकिन आप कभी मेरे विचारों को केज नहीं कर सकते जीवन में सफलता हसिल करने है तू बापू का विचार पहले वह आप पर ध्यान नहीं देंगे फिर वह आप पर हसेंगे फिर वह आप से लड़ेंगे और तब आप अंत में उन सभी से जीत जाएंगे जीवन में सफल होने के लिए हमें जीवन में आने वाली हर एक संकटों का सामना बापू के द्वारा दिये गए इस विचार के माध्यम से करना चाहिए स्वास्त शरीर के विशे में बापू का विचार या स्वास्त ही है जो हमारा सही धने सोने चांदी का मुल्य इसके सामने कुछ नहीं है बापु ने इस विचार के माध्यम से मनुष्य के सरीर और स्वास्त के विशे में यहां बोला है कि संसारिक वस्तूओं का मुल्य मनुष्य के स्वास्त के बराबर कुछ भी नहीं है भविष्य के प्रती बापु का विचार भविष्य इस बात पर निर्भर करता है कि आज आप वर्तमान में क्या कर रहे हैं आप वर्तमान में जो कर रहे हैं भविष्य इस बात पर निर्भर करेगा सच्ची स्वतंतरता के विशे में बापु का विचार जिस दिन भारत में एक महिला स्वतंत्र रूप से रात में सड़कों पर चलने लगे कि उस दिन हम सही मायने में कह सकेंगे कि हमने स्वतंत्रता हासिल की है बापू ने इस विचार के माध्यम से भारत की महिला को शशक्त बनाने और उसे बराबरी का हक दिलवाने हितू इस विचार में कहा है सत्य और अहिंसा के विशे में बापू का विचार, मेरा धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित है, सत्य मेरा भखवान है और अहिंसा उसे पाने का साधन मात्मा गांधी के महान विचार, आँख के बदले आँख फुरे विश्व को अंधा बना देगी, किसी देश की संस्क्रती लोगों के दिलों में निवास करती है और आत्मा में निवास करती है इस विचार के माध्यम से हम इसी भी देश की संस्क्रती के विशे में बापू के इस विचार से जान सकते हैं निरंतर प्रियास के विशे में बापू का विचार थोड़ा सा अभ्यास बहुत सारे उपदेशों से बहतर है वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करें, कमेंड करें और शेर करें इसी तरह के इंट्रस्टिंग और नॉलेजिबल वीडियो के लिए हमारा चैनल Incredible GK Classes सस्क्राइब करें वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद जै हिंद बंदे मातरम भारत माता की जै